वे वोट्सब कैस्तो किया हल चला आप सबी गए कि आज कि इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं Intel के माई वाइफ आ के बारे में वैसे इस पर मैं ओड आ लेडिक काफी सारे वीडियो बना चुका हूं जैसे इसका unwoxy वीडियो उसका speed test video और आप सब्सक्राइब काफी सारे क्यों आये थे तो उनका एक separate video बनाके आंसर कर चुका हूं इस वीडियो में हम बात करने वाले इसके review के बारे में तो इस वीडियो में मैं इसका पूरा review के बताने वाला हूं स्टार्टिंग के एंडिक तक आपको सारे जो चीजे इसके बारे में जानना चाहिए वो सारे चीजे बता दूगा गई सबसे पहले बात करें इसके build quality के बारे में तो आपको यह black कलर में देखने हूं मिलता है बाकी कोई भी color में available नहीं है वैसे बात करें तो इसका texture काफी अच्छा है मेरे को पसंद आया आगी तरह आपको LED पैनल दिया गया है पीछे की तरफ आपको एक battery पैनल है और यह plastic बोडी है तो फिट भी काफी अच्छी बोडी है तो चल जाएगा और इसमें scratch नहीं दिखाए देती आपको इसमें scratch वगरा भी हो जाती है तो वह नहीं दिखाए देती टेक्सर काफी अच्छा है इसलिए मैं बोला हूँ आगी की तरफ आपको देख सकते हैं कि LED पैनल जिसकी डिस्प्ले इसमें आपको चाया sign देखने हूं होता है सबसे पहला sign है बैटरी का तो इसलिए आपको बत इसलिए आपको जब भी कोई मैसेज आएगा तो नोट्विकसन कर देगा कि आपको बता देगा कि मैसेज आए हूँ आप चेक आउट कर लो तो इसमें आपको दी गई है 2700 एमेज की बैटरी जो इसलिए आपको तीन से चार घंटे का इसलिए वर्किंग टाइम दे देती है बट इसके लाव बात के तो मेरे को यह ठीक ठाक लगी डिसेंट है कुछ ज़्यादा अच्छी भी नहीं है बट मेरा पस्नल एक्स्पिरिय जादा गंजूम होती है तो इसके बैटरी तो ज्यादा गंजूम हो नहीं है तो इसमें आपको बैटरी बैक अप इतना अच्छा नहीं देखने हो मिलने वाला और गैज यहाँ पर आजिदे हम बात करें स्पीड के बारे में तो यहाँ पर आपको यह देता है अपलोड की स्पीड जो देता है वो देता है 50 Mbps और यह डाउनलोड की स्पीड की बात के तो यह देता है आपको 150 Mbps और यह ठीक ठाक स्पीड अच्छी खासी स्पीड है यह तोटली ड्यपेंड करती है आपके अपर कितंगे अच्छे आपके अच्छे आपको स्पीड देखने ओं मिलने वाले इसमें अवरिमंग जलिदे है आपको स्पीड टेस्ट का एक डेमो वीडियो देखना है तो उसकी करेगा तो बिल्कुल भी नहीं करता है वर्क कोई भी आपका चांस नहीं कि ये विडाउट जो बैटरी के प्लग-इन कर देते हैं तो बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा बट हाँ यदि आप इसे बैटरी लगए हुई है और आप इसे प्लग-इन चार्ज में लगागे छोड करूज आपको बता दो कि ये बाकी कोई सपर्ट नहीं करता है ये प्रीपेटी कर भी कौई ऐसे पर यूस्मे प्लान्स पोई ब fish करने होते हैं तो आपको वह एक्टिवेट करवा सकते और यूजằ कर सकते हैं चाहारे वह यूग पूस्ट पेड़ अ तो कोई भी plan activate करवा सकते हैं यूज कर सकते हैं इसके लिए कोई special plan नहीं बना हुआ कि भया ये वाला plan activate कर रहा हूँ तब आपके इस wifi में चलेगा ऐसा नहीं है आप कोई भी plan आपके mobile में चाहिए आपके mobile में 100 MB data हो आपके SIM card में तो वह भी work करेगा इसमें तो एजली कोई भी plan activate करवा सकते हैं काफी बंदों का question ये भी होता है कि भया इसमें purchase क्यू करें कि इसमें क्या speed तेज आती है मतलब यदि हम वही SIM ATL के SIM में अपने 4G mobile में यूज करूँ और वही 4G SIM में यदि होट्सपोर्ट में यूज करूँ मतलब मान लीजे कि मोबाइल में 2 Mbps की speed आ रही है तो इसमें आपको 3 Mbps, 3.5 Mbps की speed easily मिल जाएगी बट उसके उपर आप ऐसा भी मत्सोच लेना कि आपको mobile में 2 Mbps मिल रही है और आपको इसमें Wi-Fi में आपको 6-7 Mbps की speed मिल जाएगी यानि आपको इसमें 10-15 Mbps की range देखनों मिलती है और easily इसके साथ आप एक साथ 10 device कनेक्ट कर सकते हैं काफी बंदों का क्यूसन यह भी रहता है कि क्या इसे unlock कर सकते हैं तो मेरे साब से इसे unlock नहीं कर सकते हैं मैं तो काफी try किया बट यह unlock नहीं हो पाया और क्या पता आपके पास कोई ऐसा जुगाडू बंदा हो जो इसे unlock कर दे बट कोई मैं उसके बारे में कुछ बता ही सकता यदि आप करवाना चाहते हैं तो बहुत कुछ भी possible है तो आप करवा भी सकते हैं बट मेरे साब से यह unlock नहीं होता है तो आपको एक कंडिशन में रिकमेंड करता हूँ कि इसे आप परचेज करें तो ऐसे में मैं आपको भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसे जाके परचेज करें इसके लावा आप जाके एक हुआई का वाइफाई होट सपोर्ट है बट वो क्या है कि वो विदाउट बैटरी का है बट इसमें एक फाइदा भी है कि वो यूनिवर्सल है उसमें कोई भी सीम सपोर्ट कर सकता है आप वोड़ा फोन के डालो जियो के डालो कोई भी सीम सपोर्ट कर लेगा उसकी प्रैस की बाद करे तो वह आपको 3300-3400 पर मिलता है इसकी प्रैस की बाद करे तो यह 3000 के आसपास मिलता है मेरे साब से वह बैस्ट चोईस रहेगा यह आपको बैटरी नहीं चीए मतला उसके अंदर बैटरी नहीं आते इसमें इन-बिल बैटरी सताइसो इमेज की और उसकी लिंक की बात कहें तो वह बी मैं वीडियो की डिफिश्यम में डाल दूँगा जाकर चेक आउट करेंगा और गाइस इसकी एटल के MyWiFi और सपोर्ट के लिंक भी मैं वीडियो के डिप्टिम डाल दूँगा चाहिए चेकाउट करना और प्लीज लिंक से पर्चेज करना है यह दिया आपको पर्चेज करना है तो लिंक से पर्चेज करना उससे क्या होगे अपने चैनल को थोड़ा ब तो सब्सक्राइब करते हैं इसके लिए नहां दौट कहले के उसके लिए मलगना यगा सर्च करना गूगल पे और आप सेटिंग में जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक नया पेज देखने में मिलेगा जिसमें सिंपली काफी साइज सेटिंग होगी इसकी और साथ में आपको जो आपके आपको एक्सेस भी मिल जाएगा तो आपके जो भी डाउट थे माई वाइफ से एटल के माई वाइफ से एडिटेड तो वह क्लियर हो चुके होगे बट फिर भी आपके कोई डाउट है अब जाके कमेंट सेक्शन में पूछ रखते हैं मैं इसलिए आपको आंसर कर दूँगा आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब करना बेल आइकन को प्रेस करना और आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं लेक्सी वीडियो में लेक्सी टेक एट टेक न्यूस के साथ तब तक के लिए पीस आउट